हेलो गाइस तो आज मैं न्यू एनजू fanfaction लेकर आई हूँ और ये टॉप जाउज इशू है और बॉटम वैन केजिंग है। और चलो fanfaction शुरू करते हैं। हमारा fanfaction शुरू होता है वैन केजिंग पर। वैन केजिंग जो सोया होता है और अचानक से वो नींद वो नींद में डर जाता है और चीख मार कर चीख चीख मारता है और उठता है और बोलता है, आशु! और चीख मारते हुए उठता है और नींद से जैसे ही उठता है, बैठ जाता है और ज़ोर ज़ोर से साँसें ले रहा होता है। वैन केजिंग सॉरी वैन केजिंग बहुत घबरा गया होता है। उसकी दिल की धड़कन तेज़ होती है। तो वैन केजिंग बोलता है, क्यों क्यों मुझे ये सपने आते हैं? बोलता है, वैन केजिंग बोलता है, क्यों क्यों मुझे एक ही सपना बार बार आता है? और सपने में वो चेहरा बिल्कुल साफ़ होता है, पर जैसे ही उठता हूँ तो मुझे उसका चेहरा याद नहीं होता है। क्यों? ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ? फिर अचानक से वैन केजिंग के मोबाइल पे किसी का फ़ोन आ जाता है और वैन केजिंग जब देखता है मोबाइल तो मोबाइल में जियान का फ़ोन होता है। जियान, फिर वैन केजिंग जियान का फ़ोन उठाता है और बोलता है, हेलो, क्या हुआ जियान? तो जियान बोलती है, वैन जल्दी से यहाँ आइए, न्यू पेशेंट आया है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रही है मुझे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, इसको प्रॉब्लम क्या है, आप प्लीज़ जल्दी आइए। तो वैन केजिंग बोलता है, ओके मैं जल्दी आने की कोशिश करता हूँ, तुम जितना संभालो उसको। तो जियान बोलती है, प्लीज़ डॉक्टर जल्दी आइए। और फिर हम मोबाइल, फिर वैन केजिंग मोबाइल बंद करता है, वॉशरूम की तरफ जाता है और हमें पता लगता है कि वैन केजिंग एक डॉक्टर है। वैन केजिंग फ्रेश हो जाता है और जल्दी से आ, जल्दी से हॉस्पिटल के लिए निकलता है, अपना बैग वगैरह उठाता है और भागता है। और फिर हमें दिखाते हैं वैन केजिंग जो हॉस्पिटल पहुंच गया होता है। वैन केजिंग भागते हुए आता है और सब पेशेंट डॉक्टर्स वैन केजिंग को ही देख रहे हैं और स्माइल कर रहे हैं और सब बोलते हैं कि डॉक्टर होना चाहिए तो इस तरह होना चाहिए, देखो ये अपने काम पर कितना सीरियस। दो पेशेंट जो वैन केजिंग को देख रहे हैं स्माइल करते हैं और वैन केजिंग जो भाग रहा होता है तो एक पेशेंट बोलता है क्या हुआ वैन के वैन डॉक्टर इतना भाग क्यों रहा है? तो दूसरा पेशेंट बोलता है ज़रूर कोई न्यू पेशेंट आया होगा, उसकी तबीयत ठीक नहीं होगी। तो पहले वाला पेशेंट बोलता है बहुत से डॉक्टर देखे पर इस तरह का डॉक्टर नहीं देखा है जो ये ना गरीबों को देखता है ना अमीरों को, बस इसको दूसरों की जान बचानी होती है तो ये अपनी जी जान लगा लेता है। और मैंने सुना था कि एक पेशेंट के पास पेमेंट के लिए पैसे नहीं थे और उसकी तबीयत ठीक नहीं थी और इसने उससे पेमेंट भी नहीं लिया और इसने फ्री का उसका इलाज किया। तो दूसरा पेशेंट बोलता है हाँ ये इसी तरह ही है, इसीलिए तो इसकी सब इज़्ज़त करते हैं, काश ऐसे ही सारे लोग होते तो कितना अच्छा होता। तो दूसरा पेशेंट बोलता है ऐसे ही सारे लोग होते हैं तो ऐसे लोगों की कदर कैसे आती है हमें? तो पहले वाला पेशेंट बोलता है सही बोल रहे हो तुम, ऐसे लोगों की कदर तभी आते हैं तभी आती है जब हम बुरे लोगों से मिलते हैं। तो ये दो पेशेंट आपस में बातें कर रहे होते हैं और हमें वहाँ दिखाते हैं वैन केजिंग को। वैन केजिंग जो उस पेशेंट को देखने के लिए भागते हुए जियान के पास आता है। जियान बोलता है वैन वैन केजिंग ये देखो ये है पेशेंट। और वैन केजिंग जब उस पेशेंट को देखता है तो उस पेशेंट ने ब्लू कलर की ड्रेस पहना होता है और वैन केजिंग जो उसको देखकर परेशान हो जाता है, बोलता है ये बोलता है जियान ये कौन है? तो जियान बोलती है when when doctor मुझे खुद ही नहीं पता ये कौन है। तो वैन केजिंग बोलती है ये तुम्हें कहाँ मिला? तो जियान बोलती है डॉक्टर ये सब कुछ ना बंद कीजिए, पहले प्लीज़ इसकी जान बचाइए, मैं फिर आपको सब कुछ बताती हूँ। तो वैन केजिंग बोलते हैं ओके ओके जल्दी से इसकी ट्रीटमेंट शुरू, जल्दी से इसकी ट्रीटमेंट शुरू करो। और फिर वैन केजिंग जो उसकी ट्रीटमेंट शुरू करता है, वैन केजिंग उसकी बॉडी टेम्परेचर देखता है तो वो बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। वैन केजिंग बोलता है इसकी हार्ट बीट चेक करो। और जियान देखती है हार्ट बीट जो नॉर्मल चल रही होती है। जियान बोलती है नॉर्मल है। तो वैन केजिंग बोलता है तो फिर इसको हुआ क्या है? तो जियान बोलती है मुझे खुद ही नहीं है पता, क्योंकि ये बिल्कुल ठीक है, इसकी हार्ट बीट भी ठीक है, इसकी नब्ज़ भी सही चल रही है और इसका टेम्परेचर भी बिल्कुल ठीक है, बस ये उठ नहीं रहा है। तो वैन केजिंग बोलती है ये कोमा में तो नहीं है? तो जियान बोलती है नहीं नो डॉक्टर ये कोमा में भी नहीं है। तो वैन केजिंग बोलते हैं ओके हम सुबह तक देखते हैं, अगर ये जाग गया तो ठीक है, नहीं तो फिर हम किसी और डॉक्टर से इसका इलाज करवा देंगे, इसको फिर बड़े से हॉस्पिटल ले जाएंगे। तो जियान बोलती है वैन डॉक्टर हम ऐसे किसी पर इतना खर्चा नहीं कर सकते हैं। तो वैन केजिंग बोलता है क्यों? तो जियान बोलती है क्योंकि हमें पता नहीं है कि इस पेशेंट के आगे पीछे कोई है भी कि नहीं। तो वैन केजिंग उस पेशेंट को देखता है और वैन केजिंग बोलता है हुलिये से तो ये बहुत गरीब दिख रहा है। तो जियान बोलती है हाँ डॉक्टर इसी वजह से तो मैं लाया क्योंकि इसकी तबीयत ठीक नहीं है और ये मुझे रोड पर मिला था। तो वैन केजिंग बोलते हैं रोड पर मिला था, क्या इसे किसी गाड़ी ने मारा है? तो जियान बोलती है नहीं, क्योंकि इसकी बॉडी से कोई ब्लड वगैरह नहीं निकल रही है। तो वैन केजिंग बोलते हैं ओह, फिर वैन केजिंग बोलते हैं ओ जियान चलो टेंशन मत लो, मैं हूँ ना, मैं संभाल लूँगा सब कुछ, ओके तुम टेंशन मत लो, तुमने बहुत अच्छा काम किया जो तुम तुमने बहुत अच्छा किया जो तुम इसको टाइम पर ले आए, गुड गर्ल। और फिर जियान जो डरते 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 वो खुश हो गई। और फिर वो जियान जियान वैन केजिंग को जियान जियान वैन केजिंग को बोलती है कि when doctor I am sorry, मुझे पता है मैंने आपके लिए एक मुसीबत ले आई, मुझे पता है मैं आपके लिए एक मुसीबत ले आई। तो वैन केजिंग बोलता है बेवकूफ़ लड़की, ये कोई मुसीबत नहीं है, तुमने बहुत अच्छा किया तो तुम इसको ले आई। तो जियान बोलती है I am sorry, और जियान बहुत पछताती है। वैन केजिंग बोलता है जियान क्या हो गया है तुम्हें, तुमने इसको हॉस्पिटल लेकर आया, तुम इसको हॉस्पिटल लेकर आए, तुमने बहुत अच्छा काम किया है, तुम एक अच्छी लड़की हो और इसी तरह दूसरों की हेल्प भी करना, ओके। तो जियान जो अपना सर नीचे कर देती है और वैन केजिंग उसके सर पे हाथ मार फिराता है। और फिर हमें दिखाते हैं कि वैन केजिंग जो सब पेशेंट को चेक कर रहा होता है और फिर घर जाने से पहले वैन केजिंग एक दफ़ा फिर से उस न्यू पेशेंट को देखने के लिए आता है जो जियान जिस पेशेंट को लेकर आई। वैन केजिंग उस पेशेंट को देखने आता है और वो पेशेंट और कोई नहीं गाइस, वो जाओ जिशु होता है। जाओ जिशु ने वही ब्लू कलर का ड्रेस पहना होता है जब उसने भिखारी बनने का नाटक किया था और उसने अपना फेस भी आ, फेस पे मास्क लगाया था। जाओ जिशु उस रूप में होता है और वैन केजिंग जो जाओ जिशु को देख रहा होता है। वैन केजिंग आता है जाओ जिशु को चेक करने के लिए। जाओ जिशु की नब्ज़ चेक सही चल रही होती है। जाओ जिशु की बॉडी के टेम्परेचर उसी तरह ही होता है। जाओ जिशु की बॉडी बहुत ठंडी होती है। तो वैन केजिंग जाओ जिशु को देख रहा होता है और फिर हमें सुबह का सीन दिखाते हैं कि फिर सुबह होती है और वैन केजिंग जो रोज़ एक ही नहीं सपना देखता है और वैन केजिंग डरता है, केजिंग डरता है और वैन केजिंग चीखते हुए उठता है।
और वो एक ही आवाज़ बोल, एक ही नाम लेता है, आशु। वैन कैजिंग को बस एक ही नाम याद होता है कि मैं जा, मैं सपने में जिसको देखता हूँ उसका नाम आशु है। और वैन कैजिंग को उसका फेस बिल्कुल भी याद नहीं होता है, धुंधला याद होता है। वैन कैजिंग को उसका फेस। फिर हमें अगला सीन दिखाते हैं वैन कैजिंग जो हॉस्पिटल जाता है। हॉस्पिटल जब जाता है तो वो सबसे पहले जाओ जिशु को देखने जाता है। जाओ जिशु की नफ्स चेक करता है, जाओ जिशु का बॉडी टेम्परेचर चेक करता है। जाओ जिशु की टेम्परेचर उसी तरह ही होता है। जाओ जिशु की बॉडी बहुत कूल होती है, बहुत ठंडी होती है। जाओ जिशु की हार्ट बीट नॉर्मल होती है। फिर वैन केजिंग जाओ जिशु को देखता है तो जाओ जिशु बहुत डर्टी हुआ होता है। तो वैन केजिंग सिस्टर को बुलाता है, गुस्सा हो जाता है। वैन केजिंग बोलता है सिस्टर सिस्टर कहाँ हो तुम? और सिस्टर जब भागते हुए आती है वो बोलती है जी सर क्या हुआ, डॉक्टर क्या हुआ? तो वैन केजिंग बोलता है इस पेशेंट को देखो। तो सिस्टर देखती है तो वैन केजिंग बोलता है तुमने इस पेशेंट को क्लीन क्यों नहीं किया है, इसकी क्या हालत हो रही है, क्लीन करो इसको जल्दी से। और फिर सिस्टर बोलती है ओके सर मैं करती हूँ, ओके डॉक्टर मैं अभी क्लीन करती हूँ इसको। तो वैन केजिंग बोलता है जल्दी से इसको क्लीन करो। और फिर वैन केजिंग जो जाओ जिशु की फाइल बना रहा होता है और सिस्टर जो उसको उसके ड्रेस को बदल रही होती है। तो सिस्टर जब उसकी चेस्ट से ड्रेस को हटाती है तो वैन केजिंग सिस्टर को ही देख रहा होता है और वैन केजिंग को कुछ अच्छा नहीं लग रहा होता है जब सिस्टर उसके बॉडी को टच कर रही होती है। तो सिस्टर उसकी चेस्ट से ड्रेस को हटा देती है क्योंकि सिस्टर उसकी ड्रेस बदला रही होती है। तो जब सिस्टर उसकी चेस्ट से ड्रेस को हटाती है तो वैन केजिंग को वैन केजिंग को जाओ जिशु की चेस्ट मतलब जाओ जिशु की बॉडी पर एक निशान नज़र आ जाता है। तो वैन केजिंग देखकर शौक में हो जाता है। और वैन केजिंग जब जाओ जिशु की बॉडी देखता है तो वैन वैन केजिंग देखता है उसकी बॉडी में बहुत ज़्यादा निशान हैं, ज़ख्मों के निशान, गहरे गहरे ज़ख्मों के निशान होते हैं। तो वैन केजिंग उस निशान को देखता है और शौक में हो जाता है, बोलता है इतने गहरे निशान इसको कहाँ से मिले होंगे। और वैन केजिंग थोड़ा वरिड हो जाता है। तो वैन केजिंग फिर जाओ जिशु की पूरी बॉडी से वो ड्रेस हटा देता है तो उसकी पूरी बॉडी पे वो निशान होते हैं, ज़ख्मों के निशान होते हैं। तो जाओ तो वैन केजिंग देखता है तो वैन केजिंग जब अपना हाथ उस जाओ जिशु की बॉडी पर रखता है तो जाओ जिशु की हार्ट भी तेज़ हो जाती है। और जाओ जिशु की हार्ट भी तेज़ हो जाती है तो वो पता इसलिए ऐसे लगता है क्योंकि जाओ जिशु के हार्ट के साथ एक मशीन लगी थी तो वो मशीन ज़ोर ज़ोर से बोलने लग जाती है। तो वैन केजिंग देखता है कि जाओ जिशु की हार्ट भी तेज़ हो रही है। तो वैन केजिंग फिर जल्दी से अपना हाथ हटाता है और जाओ जिशु की नफ्स को चेक करता है तो जाओ जिशु की हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती है। तो वैन केजिंग देखकर हैरान हो जाता है कि ये क्या हो रहा है। फिर वैन केजिंग जाओ जिशु की बॉडी पर उसकी चेस्ट पर हाथ रखता है तो मशीन तेज़ मतलब फिर हार्ट बीट तेज़ हो जाती है और हार्ट के साथ जो मशीन कनेक्ट हुई थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ करने लगती है और मशीन में नज़र आता है कि जाओ जिशु की हार्ट बीट तेज़ हो रही है। तो वैन केजिंग जाओ जिशु की मशीन को देखता है और जाओ जिशु को देखता है तो वैन केजिंग स्माइल करता है। वैन केजिंग बोलता है कि इसको क्या हो रहा है। और फिर वैन केजिंग अपना हाथ हटाता है और फिर हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती है तो फिर रखता है तो फिर तेज़ हो जाती है तो वैन केजिंग हंसने लगता है। वैन केजिंग बोलता है इसको क्या हो रहा है। और फिर वैन केजिंग सिस्टर को बोलता है जल्दी से इसको क्लीन करो और इसके ड्रेसेस बदलाओ, ये बहुत ज़्यादा डर्टी हो रहा है।
तो सिस्टर बोलती है ओके सिस्टर भी स्माइल करती है क्योंकि वो मोमेंट ही ऐसा था क्योंकि वैन केजिंग जब हाथ लगाता था तो उसकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती थी। जब वैन केजिंग हाथ हटाता था तो उसकी हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती थी। तो सिस्टर भी देख के उसको भी ये एक अनोखा काम लग जाता है। वैन केजिंग फिर सब सब पेशेंट को एक एक करके चेक कर रहा होता है और सिस्टर जो उसकी बॉडी की ड्रेसेस को बदला रही होती है और उसके फेस पर गीला कपड़ा मार रही होती है। तो सिस्टर जब सिस्टर जब जाओ जिशु के फेस पर गीला कपड़ा मारती है और सिस्टर देखती है कि जाओ जिशु का फेस कुछ अजीब सा है तो सिस्टर फिर भी जाओ जिशु के फेस पर कपड़ा मारती है और जब उसके नेक पर कपड़ा मारने लग जाती है तो जाओ जिशु के नेक से कुछ अजीब सा प्लास्टिक सा निकलने लगता है। तो सिस्टर बोलती है, ये क्या है? और फिर सिस्टर उसको नाखून के साथ खींचने लग जाती है। एक प्लास्टिक सा कुछ रबड़ टाइप का होता है। तो सिस्टर उसको खींचने लग जाती है। तो जब वो सिस्टर उसे खींच रही होती है तो जाओ जिशु के फेस से कुछ सिस्टर जब उसे खींच रही होती है तो सिस्टर देखती है कि ये तो एक मास्क है। तो सिस्टर डर जाती है। सिस्टर जो जिसने सिस्टर ने आधा निकाल दिया था, सिस्टर पूरा नहीं निकालती, सिस्टर डर जाती है। सिस्टर जल्दी से डॉक्टर को बुलाती है और बोलती है, वैन डॉक्टर जल्दी यहाँ आइए। तो वैन केजिंग देखता है कि सिस्टर ने इतना शोर क्यों किया। तो वैन केजिंग सिस्टर को देख रहा होता है और सिस्टर जो सर डॉक्टर को इशारा करती है कि डॉक्टर यहाँ आइए। तो वैन केजिंग भागते हुए जाता है और वो समझता है कि शायद जाओ जिशु को कुछ हो गया है। तो वैन केजिंग भागते हुए जाता है। तो सिस्टर बोलती है, डॉक्टर इसके फेस के पास ये देखिए, ये कुछ निकल रहा है। तो वैन केजिंग देखता है, वैन केजिंग परेशान हो जाता है कि ये क्या है। और फिर वैन केजिंग जो अपने हाथों से उसके फेस का वो मास्क हटाता है और जब वैन केजिंग उसके पूरे फेस से वो मास्क हटा देता है तो वैन केजिंग हैरान हो जाता है और वैन केजिंग उसको देख रहा होता है। वैन केजिंग एकदम शौक में हो जाता है कि ये क्या। और वैन केजिंग अपने हाथों में पकड़े हुए उस मास्क को भी देखता है और फिर जाओ जिशु को देखता है और वैन केजिंग जो जाओ जिशु को देखता ही रह जाता है और बोलता है, ये कितना ब्यूटीफुल है। और वैन केजिंग के मुंह से ये लफ्ज़ निकल जाता है। वैन केजिंग हैरान हो जाता है और एकदम से शौक में हो जाता है और वैन केजिंग उसको देखता ही रह जाता है और एक वैन केजिंग उसको देख ही रहा होता है और कहीं ख्यालों में डूब जाता है, किसी किसी और ही दुनिया में चला जाता है। और फिर डॉक्टर डॉक्टर फिर सिस्टर सिस्टर वैन वैन केजिंग को आवाज़ करती है, बोलती है when doctor when doctor but when केजिंग जाओ जिशु को ही देख रहा होता है। और फिर सिस्टर वैन केजिंग के शोल्डर पर हाथ रखती है और डॉक्टर वैन केजिंग को हिलाती है और उसको होश में लाती है, बोलती है वैन डॉक्टर। तो वैन केजिंग होश में आ जाता है और वो बोलते हैं हाँ हाँ क्या हुआ। तो सिस्टर बोलती है वैन डॉक्टर आप कहाँ गुम हो गए थे, आप किस सोच में चले गए वैन डॉक्टर, आप किस सोच में चले गए थे। तो वैन केजिंग जाओ जिशु देखता है और स्माइल करता है, बोलता है नहीं किसी सोच में नहीं गया था। और फिर वैन केजिंग अपने हाथों में देखता है, उसके हाथ में जो मास्क पकड़ा हुआ था, तो वैन केजिंग मास्क को देखता है और जाओ जिशु को देखता है और सिस्टर को बोलता है जल्दी से इसका फेस क्लीन करो। और फिर सिस्टर जो उसी कपड़े से क्लीन कर रही थी जिससे उस सिस्टर ने बॉडी क्लीन की थी तो वेन केजिंग तो सिस्टर उस कपड़े को वेन सिस्टर उस कपड़े को जाओ जिशु के फेस की तरफ़ ले जा रही होती है उसको क्लीन करने के लिए तो वेन केजिंग बोलता है, रुको। तो सिस्टर रुक जाती है। तो वेन केजिंग बोलता है, तुम इस कपड़े के साथ इसका फेस साफ़ मत करो, इसके फेस के लिए दूसरा कपड़ा लेकर आओ, क्लीन कपड़ा, साफ़ सुथरा कपड़ा होना चाहिए और आराम से साफ़ करना, ओके? तो सिस्टर बोलती है, ओके। और फिर सिस्टर जाती है जाओ जिशु के फेस के लिए दूसरा साफ़ कपड़ा लाने जाती है। तो वेन केजिंग जाओ जिशु को ही देख रहा होता है और स्माइल कर रहा होता है और दिल में बोलता है कि कितना ब्यूटीफुल है। अब वेन केजिंग जाओ जिशु को देख रहा होता है और फिर और फिर आ, हमें अगला सीन दिखाते हैं कि वेन केजिंग घर जाने की तैयारियाँ करता है। वेन केजिंग घर जा रहा होता है तो घर जाने से पहले वेन केजिंग घर जा रहा होता है तो घर जाने से पहले वो उसकी आदत है कि वो एक राउंड लगाता है, अपने सब पेशेंट को एक दफ़ा देख रहा होता है। तो वेन केजिंग डेली की तरह आज भी एक राउंड लगाता है घर जाने से पहले तो जाओ जिशु को देखता है और जाओ और जाओ जिशु से वेन केजिंग की नज़रें नहीं हटती है और वेन केजिंग जो जाओ को देखकर स्माइल करता है और फिर और फिर सिस्टर जो वेन वेन केजिंग को आवाज़ दे देती है क्योंकि एक पेशेंट की क्योंकि एक पेशेंट को कोई प्रॉब्लम थी तो सिस्टर वेन केजिंग को आवाज़ देती है और बोलती है, वेन डॉक्टर प्लीज़ थोड़ी देर के लिए यहाँ आइए। तो फिर वो डॉक्टर जाता है उस पेशेंट को देखने के लिए और वो जाओ को देखना बंद कर देता है। और फिर हमें अगला सीन दिखाते हैं जो वेन केजिंग अपने घर में होता है, अपने लिए डिनर तैयार कर रहा होता है, खाना बना रहा होता है। वेन केजिंग को खाना पकाना बहुत अच्छा लगता है तो वेन केजिंग अपने लिए खाना खुद ही बनाता है, उसने अपने लिए कोई सर्वेंट नहीं रखी होती है। खाना वेन केजिंग अपने लिए खुद ही बनाता है क्योंकि वेन केजिंग का किसी वेन केजिंग को किसी और के हाथ का खाना अच्छा नहीं लगता है। तो वेन केजिंग अपने लिए खाना बनाता है और फिर हमें दिखाते हैं कि वेन केजिंग बैठ कर खा रहा होता है तो वेन केजिंग को जाओ जिशु याद आ जाता है और फिर वेन केजिंग जाओ जिशु याद करता है और स्माइल करता है और वो दिल में बोलता है कि इसको आखिर प्रॉब्लम क्या है, इसकी हार्ट बीट ठीक है, इसकी नब्ज़ सही चल रही है, इसको कोई चोट नहीं लगी है, तो फिर ये उठ क्यों नहीं रहा है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं चाहता हूँ ये उठे, मैं देखना चाहता हूँ कि ये आखिर है कौन, कहाँ से आया है और इसके इतने लंबे बाल क्यों हैं, ये आखिर कौन से शहर से आया है, कहाँ से आया है। मैं इसको बातें करते हुए देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये अपनी आँखें खोले और मुझे अपनी आँखों से देखे। मैं इसको एक दफ़ा मुस्कुराते देखना चाहता हूँ। ये वैसे इतना ब्यूटीफुल है तो ये जब मुस्कुराएगा तो ये कैसे लगता होगा, कितना ब्यूटीफुल है ये। काश ये मेरा बॉयफ्रेंड होता। और फिर वेन केजिंग इसी तरह सोच रहा है और उस वेन केजिंग के फेस पर एक अलग से ही स्माइल आ जाती है। वेन केजिंग जब जाओ को याद करता है तो वेन केजिंग बहुत खुश होता है। फिर हमें अगला सीन दिखाते हैं कि वेन केजिंग सोया है। तो आज हमें वेन केजिंग का सपना बताएंगे। वेन केजिंग सपने में लाइब्रेरी में होता है जाओ जिशु के साथ और जाओ जिशु से उसको बोलता है, लाओ वेन तुम क्या कर रहे हो? तो वेन केजिंग बोलता है, आशु मैं वो डाई वो मैं वो बुक ढूंढ रहा हूँ जिससे मैं तुम्हारी जान बचा सकूँ। जाओ जिशु बोलता है, लाओ वेन छोड़ दो, मैं जितनी मेरी ज़िंदगी है वो मैं तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ। प्लीज़ लाओ अपने आप को इतने परेशान मत करो, किसी की मौत को तुम नहीं रोक सकते हो। तो वेन केजिंग बोलता है, आशु प्लीज़ मुझे अपनी कोशिश तो करने दो ना, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हूँ। तो आशु बोलता है, तो जाओ बोलता है, तो क्या मैं रह सकता हूँ? प्लीज़ when लाओ वेन, मेरे पास आओ, मेरे पास आओ ना। तुम क्यों मुझसे दूर चले गए? तुम्हें पता है ना मैंने अपनी बॉडी से कीलें निकाली है, अब मेरे ज़्यादा दिन नहीं है, तो मैं चाहता हूँ तुम हर वक्त मेरे पास रहो। तो वेन केजिंग बोलता है, आशु मुझे पता है, मुझे सब कुछ पता है, बट मैं तुम, वेन केजिंग बोलता है, आशु मुझे पता है <clears throat> मुझे सब कुछ पता है कि तुमने अपने साथ क्या किया, तुम बहुत इडियट हो। तो जाओ जिशु बोलता है, लाओ वैन मैं क्या करता, तुमने मरने का नाटक किया, तुमने ये बात मुझे नहीं बताई, तो तुम नहीं थे तो मुझे जीने का कोई वजह नहीं मिल रही थी, इसीलिए मैंने अपने आप को मारना ही सही समझा। बट मैं मरने से पहले तुम्हारा बदला लेना चाहता था, क्योंकि वो कीले निकल के ही मुझ में वो ताकत आती जिससे मैं तुम्हारा बदला ले सकता। तो वेन केजिंग रोता है, बोलता है, हाँ यही मेरी गलती है, मैंने तुम्हें अपनी प्लान के बारे में नहीं बताया, मैंने बहुत गलत किया, मैं बहुत पछता रहा हूँ, बट मैं अभी तुम्हें बचाना चाहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हूँ। तो जाओ जिशु बोलता है, लाओ वेन मेरे पास आओ, मुझसे दूर मत जाओ, मुझे हक करो लाओ वेन, मैं तुम्हारे साथ हर मिनट हर एक सेकंड में तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। तो वेन केजिंग जाओ जिशु को देखता है, अब बोलता है, आशु कितनी आसानी से तुम ये लफ्ज़ बोल देते हो कि मेरी ज़िंदगी, कि मुझे मेरे अभी ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। तुम्हें पता भी है जब तुम ये बोलते हो तो किसी को बहुत तकलीफ़ होती है, किसी के दिल में दर्द होता है। प्लीज़ ऐसी बातें मत किया करो। तुम्हें क्या उस पर्सन की फीलिंग की कोई कदर नहीं है कि तुम बस बात बात पे यही बोलते हो कि मैं जाने वाला हूँ, मेरे टाइम मेरे इतने दिन नहीं है, मेरे मैं बहुत जल्द मरने वाला हूँ। क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता है कि तुम्हारी ये बातें किसी को हर्ट करती हैं, किसी को खून के आंसू रुलाती है? आशु प्लीज़ ऐसी बातें मत किया कीजिए, ऐसी बातें मत किया करें प्लीज़, मुझसे बर्दाश्त नहीं होती है। तो आशु तो जाओ जिशु बोलता है, तो क्या मुझसे बर्दाश्त होती है जो मुझे पता है कि मैं कुछ ही दिनों का मेहमान हूँ, मैं कुछ ही दिनों मैं कुछ ही दिन ज़िंदा रह पाऊँगा और फिर मैं तुम्हें अकेला छोड़ के चला जाऊँगा, क्या मुझसे बर्दाश्त होती है? तो वेन केजिंग जाओ जिशु के पास आता है, जाओ जिशु बेड पर बैठा होता है, वेन केजिंग जाओ जिशु के पास आता है, जाओ जिशु वेन केजिंग को हक कर लेता है और जाओ जिशु बोलता है, प्लीज़ लाओ वेन मुझसे दूर मत जाओ, मेरे पास ही रहो, प्लीज़ मुझसे दूर मत जाना। और वेन केजिंग जाओ जिशु को हक कर लेता है और जाओ जिशु वेन केजिंग को हक कर लेता है और उसको अपने पास लिटा देता है और जाओ जिशु वेन केजिंग के फोरहेड पर किस करता है।
और ज़ाओ जिशु वैन केजिंग के पूरे फेस पर फिंगर फिराता है और बोलता है, मैं बस मरने से पहले तुम्हें इसी तरह प्यार करना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ हर पल रहना चाहता हूँ, मेरे साथ ही रहो, यहाँ पे हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। मैं जब यहाँ मर जाऊँ ना तो मुझे यहाँ यहीं पर दफन कर देना, बट मुझसे मिलने आना, ओके? मुझसे मिलने आओगे ना तुम? तो वैन केजिंग बोलता है, हाँ तुमसे मिलने, मैं यहाँ से तुमसे दूर नहीं जाऊँगा, तुम कह रहे हो मुझसे मिलने आना, तुम मरोगे तो मैं तुम्हारे साथ ही मरूँगा, पहले तो मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा, और अगर नसीब में हुआ तो मैं तुम्हारे साथ ही मरूँगा, क्योंकि तुम्हारे बगैर मैं यहाँ नहीं रह सकता हूँ। तो ज़ाओ जिशु वैन केजिंग को बहुत देख रहा होता है, ज़ाओ जिशु की आंखों में आंसू होते हैं और ज़ाओ जिशु के आंखों से आंसू निकलते हैं। वैन केजिंग ज़ाओ जिशु की आंखों के आंसू साफ करता है और फिर अचानक से ज़ाओ जिशु वैन केजिंग के बाहों से ही गायब हो जाता है। एक तेज़ रोशनी आती है ज़ाओ जिशु के पास और ज़ाओ जिशु को अपने साथ ही गायब कर देती है। और वैन केजिंग देखता है कि ज़ाओ जिशु मुझसे जा रहा है तो वैन केजिंग चीख मारता है और वो चीखते ही उठ जाता है और वो रोज़ की तरह एक ही नाम लेता है, आशु आशु। और फिर वैन केजिंग उठ जाता है। आज आज भी वैन केजिंग चीखते हुए उठा। वैन केजिंग की फेस पे पसीना, उसकी बॉडी पे पसीना। वैन केजिंग इतना डरा हुआ था। वैन केजिंग को सपने में ज़ाओ जिशु बिल्कुल याद होता है, बट वैन केजिंग जैसे ही उठता है तो वैन केजिंग को ज़ाओ जिशु का फेस याद नहीं होता है, पर ज़ाओ जिशु की हेयर, ज़ाओ जिशु की ड्रेस, वो सब कुछ वैन केजिंग को याद होती है। और फिर वैन केजिंग बैठता है और याद करता है और वैन केजिंग बैठा होता है और बोलता है, आशु कौन है ये आशु, क्यों मेरे सपनों में आता है? आशु तुम कौन हो, क्यों मेरे सपनों में आते हो तुम? बचपन से तुम मेरे सपनों में आते हो, कौन हो तुम? और फिर वैन केजिंग बहुत तंग हो गया होता है सपनों के साथ, क्योंकि धीरे धीरे ये सपने इसको हर्ट करते हैं बहुत ज़्यादा। शुरू में ये सपने, शुरू में वैन केजिंग को सपने आते थे तो वैन केजिंग के सपनों में हमेशा ज़ाओ जिशु उसका दोस्त होता था। बचपन में आते थे तो ज़ाओ जिशु वैन केजिंग के सपनों में उसके साथ खेलता था। धीरे धीरे वैन केजिंग की उम्र बढ़ती गई, ज़ाओ जिशु का बिहेवियर भी सपने में से बदलता गया। जैसे बचपन में छोटा था तो वैन केजिंग के साथ ज़ाओ जिशु सपने में खेलता था। बड़ा हुआ ज़ाओ वैन केजिंग को दोस्त की ज़रूरत थी तो ज़ाओ जिशु सपने में इसका दोस्त होता था। अगर कोई टेंशन होती थी वैन केजिंग को तो ज़ाओ जिशु सपने में ही इसकी ज़ाओ जिशु सपने में ही इसकी टेंशन, इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता था। और इस तरह धीरे धीरे अब वैन केजिंग अब वैन केजिंग को ज़ाओ जिशु हर्ट करता है। ज़ाओ जिशु उसके दिल को दर्द देता है, क्योंकि जब वैन केजिंग उठ जाता है तो वैन केजिंग के दिल में दर्द हो रहा होता है, जैसे वैन केजिंग का दिल फट रहा हो, बहुत दर्द होता है और वैन केजिंग उस दर्द को बर्दाश्त नहीं वैन केजिंग उस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाता है। वैन केजिंग जो बहुत परेशान होता है और वैन केजिंग याद करने की कोशिश करता है कि वैन केजिंग याद करने की कोशिश करता है कि ये आशु है कौन, मेरे सपने में क्यों आता है। और फिर वैन केजिंग सोचता है कि मैं इस बारे में किससे बात करूं, ये प्रॉब्लम मेरी कौन सॉल्व करेगा, मुझे किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। बचपन से लेकर अब तक ये बात मैंने किसी को नहीं बताई, पर अब ये सपने मुझे तकलीफ़ देते हैं। ये सपने धीरे धीरे बहुत दर्द देते हैं मुझे। मुझे इन सपनों का इलाज करना पड़ेगा। किसके साथ मैं अपनी बात शेयर करूं? और वैन केजिंग यही परेशान होता है और वैन केजिंग याद करता है अपने सपनों को। वैन केजिंग बोलता है मुझे सब वैन केजिंग अपने सपनों को याद करता है। तो वैन केजिंग बोलता है जो मेरे सपनों में आता है मुझे और तो उसका कुछ भी याद नहीं है, बस मुझे उसके बाल याद है कि उसके बाल बिल्कुल उस पेशेंट की तरह थे। मुझे सिर्फ उसके बाल याद है, उसके बाल बिल्कुल उसी की तरह है, उस पेशेंट की तरह। क्या उस पेशेंट का, हाँ। और फिर वैन केजिंग को कुछ याद आता है और फिर वैन केजिंग जल्दी से तैयार हो जाता है ऑफिस के लिए। हमें अगला सीन दिखाते हैं, वैन केजिंग हॉस्पिटल पहुंच जाता है और आता है जाओ को देखता है और वैन केजिंग जाओ को देख रहा होता है, जाओ के बालों को देखता है, जाओ के बालों पर हाथ फिराता है। वैन केजिंग ये देखना चाहता है कि ये असली है या नकली है। वैन केजिंग देखता है तो वो असली बाल होते हैं। वैन केजिंग बोलता है क्या पता, वैन केजिंग ये सोच रहा था कि इसने मास्क नकली लगाया था तो क्या पता इसके जो बाल है ये भी नकली है। वैन केजिंग चेक करता है तो असली बाल होते हैं। और फिर वैन केजिंग जाओ के नेल्स चेक करता है, जाओ के पैरों के नेल्स। वैन केजिंग जाओ की पूरी बॉडी चेक करता है। वैन केजिंग को जाओ की बॉडी में जो ज़ख़म के निशान दिख दिख रहे थे तो वैन केजिंग बोलते हैं ये निशान तो कुछ अजीब से हैं, ये निशान तो बहुत गहरे हैं, इतने गहरे निशान हैं इसके बॉडी में, आखिर ये कौन है, कहाँ से आया है, इसका कौन सा शहर है। और वैन केजिंग यही सोच रहा था। और फिर वैन केजिंग के पास सिस्टर आती है। सिस्टर वैन केजिंग को बोलती है सर कल मैं इसके ड्रेस चेंज कर रही थी, मैंने इसका ड्रेस चेंज कर दिया, मुझे इसके ड्रेस मैं इसके ड्रेस लॉन्ड्री में दे, दे रही थी धोने के लिए, कपड़े धोने के लिए, तो मुझे इसके ड्रेस में कुछ मिला। तो वैन केजिंग बोलता है क्या मिला? तो सिस्टर उसको देती है। वैन केजिंग देखता है तो वो एक हेयर क्लिप होता है, बालों का क्लिप, वाइट कलर का। तो वैन केजिंग क्लिप देखता है और वैन केजिंग शौक में हो जाता है। वैन केजिंग उस क्लिप को देखता है, वैन केजिंग शौक में हो जाता है। और फिर वैन केजिंग जाओ जिशु को देख रहा होता है, जाओ जिशु जो सोया होता है और वैन केजिंग जाओ जिशु को देख रहा होता है, शौक में होता है और बोलता है तो तुम हो वो। और वैन केजिंग ऐसा बोल देता है। और फिर वैन केजिंग फिर हमारा fanfaction यहीं पर स्टॉप हो जाता है। आगे क्या होगा वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगी गाइस। तो मुझे ये भी बताइए कि आप लोगों को ये fanfaction कैसा लगा है, कैसा लगा ये fanfaction मुझे इस बारे में बताइएगा। Thanks for watching.